आज सुप्रीम कोर्ट से बीएड धारियों के लिए आई राहत भरी खबर। जी हां, आज डायरी नंबर पैंतीस तीन सौ पच्चीस ऑब्लिक दो हजार तेईस, जो कि एक अर्जेंसी के तौर पर कल 28/8 को यह मैटर फाइल किया गया और यह मैटर आज लिस्ट हुआ, मेंशन करवाकर 29/8/2023 को माननीय बोपन्ना सर की बेंच और माननीय प्रशांत कुमार मिश्रा सर की बेंच पर सीरियल नंबर तिरपन पर इस मामले की सुनवाई आज लगी थी। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने बीएड को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर करके आगे जो भर्ती प्रक्रिया है उसे बढ़ा दिया था, जिसमें काउंसलिंग की प्रक्रिया कल 30 तारीख को होनी है, यानी कल 30 तारीख को छत्तीसगढ़ में काउंसलिंग होनी है केवल डीएलएड की। इसी को लेकर जो बीएड अभ्यर्थी थे वो सुप्रीम कोर्ट में अर्जेंसी उन्होंने फाइल की थी और उसी मामले पर आज ये सुनवाई संपन्न हुई। और सुनवाई के बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा हम आपको विस्तार से बताएंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए b.ed vs btc मामले पर हर एक अपडेट पाने के लिए। दोस्तों, आज ये अधिवक्ता हैं जिन्होंने बीएड की तरफ से पक्ष को रखा और सुनवाई के बाद इन्होंने पूरी अपडेट दी। यहां पर देख सकते हैं आप, देवेश शर्मा भी हैं, बीएड के कर्ता धर्ता हैं ये। तो हम आपको यहां पर बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये जो बीएड अभ्यर्थी हैं छत्तीसगढ़ के, जिन्होंने आवेदन किया था, फॉर्म में परीक्षा में बैठे थे, आवेदन किया था, फॉर्म भरा था, इन सभी को आप जो है वो काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल कर लीजिए। ठीक है, काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल कर लीजिए। आगे जो भी आप प्रक्रिया कर रहे हैं, चाहे वो नियुक्ति दे रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, सब में आप शामिल कर लीजिए। और उसके बाद जो सिंगल बेंच ने मैटर को हाई कोर्ट के लिए डबल सॉरी डबल बेंच के लिए ट्रांसफर किया है, तो वहां पर जो सुनवाई होगी, ठीक है, Chhattisgarh double bench high court में जो सुनवाई होगी, वहां से जो आदेश आएगा उस आदेश के सापेक्ष आप बीएड को शामिल करिए। अगर डबल बेंच छत्तीसगढ़ की जो डबल बेंच में सुनवाई होगी वहां से बीएड बाहर होता है तो आप बाहर कर दीजिएगा। अगर वहां से बीएड को राहत मिलती है, शामिल रहते हैं, तो आप शामिल करके रखिएगा। इस तरह से राहत मिली है दोस्तों, पूरी तरह इस तरह से राहत बिल्कुल नहीं मिली है। आप गलतफहमी में मत रहिएगा कि नहीं अब बीएड को आप शामिल करिए, इनकी नौकरी पक्की है, इन्हें कोई नहीं हटा सकता, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल भी नहीं कहा है। आदेश देर रात तक आ जाएगा, हम आपको वो भी दिखा देंगे। इसमें यह साफ स्पष्ट किया गया, मेंशन किया गया है कि हाँ ठीक है, हम राहत दे रहे हैं। ये खुद, ये आप वीडियो अगर आपने देखा होगा तो खुद अधिवक्ता ने ये जानकारी दी है, राहत उन्होंने दी है, लेकिन जो Chhattisgarh double bench high court है उसका जो फैसला होगा वो अंतिम होगा बीएड के लिए, ये यहां पर मेंशन कर दिया गया, ये विशेष तौर पर आप ध्यान दीजिएगा। हाँ, हालांकि राहत मिल गई है, फिलहाल कल 30 तारीख की जो काउंसलिंग है उसमें बीएड अभ्यर्थी शामिल हो रहे हैं।